ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
जयंत BJP में चला गया तो मैं उसे छोड़ने के नहीं, जो नीतीश खो दिया इन्होंने।
जी, आपका क्या कहना है ये जो खबरें आ रही हैं इसके बारे में कि गठबंधन हो सकता है जयंत जी का भाजपा के साथ, उस पर आपका क्या कहना है?
उसका गठबंधन नहीं होगा जी।
अच्छा।
कारण है क्योंकि किसानों का पेमेंट नहीं कर रही BJP की सरकार है। हमारा मलकपुर मिल है, अभी तक पाँच साल पिछले वर्ष का भी गन्ने का मूल्य नहीं दिया जा रहा। अगर वे अजीत जयंत जी वहाँ चले गए तो क्या हमें गन्ने का मूल्य दिलवा देंगे? क्योंकि जो गवर्नमेंट अब नहीं दे रही तो फिर अजीत सिंह के जाने, जयंत सिंह के जाने से दे देगी पेमेंट वहाँ। हम इसके बिल्कुल खिलाफ हैं। अगर जयंत जी वहाँ जाएगा हम उसका पुरजोर विरोध करेंगे।
जयंत जी अगर अपने बलबूते पे चुनाव लड़ता है तो पब्लिक उसके साथ है।
ये मान के चलो वे तो उनमें जाकर रल गए हैं, फिर वे भी फिर वही बात आई, वे तो उन जैसी बात करी जो उनमें चलेगा। किसानों वाली बात तो हट गई, जो किसान उसके पीछे हैं, इसलिए तो है कि हमारा है, हमारे लिए कुछ सोचेगा, कुछ करेगा, उम्मीद तो रखते हैं हम।
CCA में आपका स्वागत है। हम अभी बड़ौत तहसील में हैं। ये वही बड़ौत तहसील है जहां पर 30 जनवरी को, जब सत्ताईस जनवरी को यहाँ बड़ौत पर किसानों पर लाठियाँ चली थी और 28 जनवरी को फिर गाज़ीपुर बॉर्डर पुलिस गई थी 2021 में वहाँ पर किसानों को उठाने के लिए, और चौधरी नरे राकेश टिकैत बहुत भावुक भी हुए थे। उसके बाद जो यहाँ पर एक सैलाब आया था, जन सैलाब, ये वही बड़ौत तहसील है जहाँ पर एक बहुत बड़ी महापंचायत उसके बाद हुई थी। हाल फिलहाल में खबरें आ रही हैं मीडिया में कि राष्ट्रीय लोकदल और भाजपा का शायद गठबंधन हो सकता है। उसके बारे में हम यहाँ पर लोगों से पूछते हैं उनकी क्या राय है, उनका क्या कहना है। जी साहब, आपका नाम?
रामपाल सिंह।
रामपाल जी कहाँ से हैं?
निरपुड़े से। निरपुड़ा।
निरपुड़े से हैं। रामपाल जी, ये जो अभी पूरी खबरें आ रही हैं, वैसे तो औपचारिक रूप से अभी जयंत जी का कोई बयान नहीं आया है, लेकिन ये खबरें हर जगह से आ रही हैं कि भाजपा और राष्ट्रीय लोकदल का गठबंधन हो सकता है, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
गठबंधन होने का नहीं जी।
अच्छा, लेकिन ये खबरें क्यों आ रही हैं?
हाँ, ये अभी तो अफवाह उठा रहे BJP वाले अपने आप।
तो आपको उम्मीद है कि गठबंधन होगा ही वैसे आप क्या चाह रहे हैं?
नहीं? होना भी नहीं चाहिए।
अच्छा, क्यों आप चाह रहे हैं कि नहीं होना चाहिए?
ये मतलब ये तो हमारा मतलब सबसे भारी नुकसान कर रही है BJP.
अच्छा।
इन्होंने सब किसान तो नष्ट कर दिए।
हाँ जी।
हर क्षेत्र में व्यापारी भी तंग है।
हाँ जी।
शिक्षा इन्होंने बेच दी, सारा सामान भाई कॉलेज बेच दिए, रेल बेच दी, बच्चों की नौकरी बेच दी। ये आ गया क्या कहें भाई, ये अग्निवीर क्या है जी?
हाँ जी, हाँ जी,
बच्चों का बेड़ा गर्क करना है और क्या
आर्मी से मतलब चार साल में ही अब ज़्यादातर निकाले
चार साल बाद में क्या करेंगे बच्चे?
तो आप कहाँ से?
निरपुड़े से।
अच्छा, नाम आपका?
ओमपाल।
ओमपाल जी, ये जो पूरी खबरें आ रही हैं कि राष्ट्रीय लोकदल और इनका गठबंधन हो सकता है भाजपा का, इस पर आपका क्या कहना है?
ठीक नहीं है।
अच्छा, क्यों लग रहा है आपको ठीक नहीं?
ठीक नू नहीं लग रहा, मतलब अपना घर छोड़ के दूसरे में जा रहा हैं? उसकी तो पावर उनका सहारा लिया, उसने अपनी ताकत नहीं मानी कुछ।
हम्म। हम्म।
अगर मेरे में कुछ ताकत है, अगर ताकत समझता तो अपने स्तर पे सही रहता।
हम्म। ये जो तेरह महीने का जो किसान आंदोलन रहा था जिसमें साढ़े सात सौ के करीब किसान आ, उसमें बलिदान भी हुए, तो उसमें आपको लगता है कि उस आंदोलन के बाद अगर ये जाए वहाँ पर, आ, किसान आंदोलन के बाद अगर ये भाजपा में जाए तो क्या ये संकेत ठीक रहेगा?
हाँ बलिदान Jayant BJP में चला गया तो मैं उसे छोड़ने के नहीं, जो नीतीश खो दिया इन्होंने।
जी।
हाँ तो ये उसके बचाने के लिए उसे जाना नहीं चाहिए।
तो आप कह रहे हैं किसान खुश नहीं होगा इससे?
हाँ किसान खुश नहीं इससे, अपना आप अकेला लड़े, उसके साथ हैं हम।
आपका नाम सर?
मेरा नाम रुपेंद्र है जी, गांव ढिकाना।
रुपिंदर ढिकाना से।
गांव ढिकाना। हाँ जी, खेती करते हैं जी।
जी, क्या करते हैं रुपिंदर जी? खेती करते हैं।
हाँ जी।
आपका क्या कहना है ये जो खबरें आ रही हैं इसके बारे में कि गठबंधन हो सकता है जयंत जी का भाजपा के साथ, उस पर आपका क्या कहना है?
उसका गठबंधन नहीं होगा जी।
अच्छा।
कारण है क्योंकि किसानों का पेमेंट नहीं कर रही BJP की सरकार है। हमारा मलकपुर मिल है, अभी तक पाँच साल पिछले वर्ष का भी गन्ने का मूल्य नहीं दिया जा रहा।
हम्म। हम्म।
अगर वो अजीत जयंत जी वहाँ चले गए तो क्या हमें गन्ने का मूल्य दिलवा देंगे? क्योंकि जो गवर्नमेंट अब नहीं दे रही तो फिर अजीत सिंह के जाने, जयंत सिंह के जाने से दे देगी पेमेंट वहाँ।
हम्म। हम्म।
हम इसके बिल्कुल खिलाफ हैं। अगर जयंत जी वहाँ जाएगा हम उसका पुरजोर विरोध करेंगे, क्योंकि BJP किसानों का शोषण कर रही है। किसानों को गन्ने का दाम टाइम पे नहीं। जब वाजपेयी मोदी जी 2014 में बड़ौत जेबी कॉलेज बड़ौत में आए थे, कहता हम 15 दिन में ही गन्ने का पेमेंट दिलवा देंगे, लेकिन आज तक उनके सात वर्ष शासन होगा, कभी भी गन्ने का पेमेंट समय पर नहीं दिलवाया गया।
तो आप कह रहे हैं कि गन्ने का पेमेंट ये नहीं करवा रहे हैं, किसानों का आप कह रहे हैं कि शोषण हो रहा है इस दौर में, तो फिर ये खबरें क्यों आ रही हैं कि उनका, क्योंकि जो किसान आंदोलन हुआ था उसमें भी जयंत जी ने किसान आंदोलन के साथ खड़े रहे, बाद में अग्निवीर के बाद भी पंचायतें करी उन्होंने, तो क्यों आपको लग रहा है कि ये खबरें आ रही हैं? क्या आपको लग रहा है कि अफवाह है या ले देकर सिर्फ आ, आ, ये भाजपा अफवाह कर रही है कि सही में बातचीत
ये मीडिया है।
ये जो ऐसा है जी, भाजपा अफवाह फैला रही है ताकि जो
हो रही है?
ये डगमगा जा।
ये डगमगा जा, लोक दल के जो वोटर हैं ये डगमगा जा कि भाई ये तो ऐसा ही अजीत जयंत सिंह रहे, तो उन लोगों को भ्रम में डाल रहे हैं।
हाँ। ठीक है, ठीक
हाँ, जो लोक दल की वोटें हैं, जो मो, मोमडन वोटें हैं, उन्हें उससे नाराज कर रहे हैं।
कर रहे हैं। आ, आप एक चीज़ बताइए, इन्होंने कहा कि अगर जयंत जी भाजपा के साथ गए तो ये फिर भी फिर उनका विरोध करेंगे। अगर जयंत जी भाजपा के साथ गए तो क्या आप लोग हताश होकर, नाराज होकर फिर भी उनके साथ जाएंगे या क्या विरोध होगा उनका?
नहीं, जयंत जाएगा नहीं वहाँ पे, नहीं।
जाएगा ही नहीं। ठीक। आपका नाम साहब?
डीपी सिंह तोमर, गांव सूप।
कहाँ से हैं तोमर जी? हाँ, सूप गांव से हैं।
सूप।
अच्छा, बताइए जी, ये जो खबरें चल रही हैं इस पर आपका क्या कहना है?
देखो जो भाई साहब ने कहा वो बात सही है उनकी। जयंत जी अगर अपने बलबूते पे चुनाव लड़ता है तो पब्लिक उसके साथ है, उसके साथ के उसके बाबा सा लेके अब तक उसी के साथ थे, उसी के साथ रहेंगे।
हम्म। और अगर भाजपा के साथ चले गए तो?
बात कर जो अब पेमेंट बताया इन्होंने, मलकपुर मील है उसका सोमपाल शास्त्री था, उसने कर, करा क्या है?
ठीक है।
कुछ करा हो तो बताओ आप।
आप आखिर में बताइए कि आप यहाँ पर हमारे यहाँ बाबा ताऊ सारे आप लोग खड़े हैं भाई, बहुत सालों से आपने तो Chaudhary charan singh के समय से इस पार्टी को उभरते हुए देखा है। अ, अगर यहाँ इस बार भाजपा के साथ चले जाते हैं जयंत जी, तो आप लोग क्या फिर भी जयंत जी के साथ रहेंगे?
जयंत जी के साथ नहीं, अगर वे अलग रहे हैं चले तो उनके साथ हैं, मतलब उनमें रड़ के हम विपक्ष में रड़ के फिर भी हम उन जैसे हो जाएंगे।
तो आप कह रहे हैं कि उनके साथ नहीं, विपक्ष उनके साथ नहीं जाना चाहिए।
हाँ, उनके साथ रहेंगे जो जयंत जी, या हम भी फिर उसी के साथ बने कहे जा तो फिर हमारा तो वे भी उसी के दायरे में चले जाएंगे, उन जैसी बात करेंगे वे भी, जैसे वे कहेंगे वैसे ही वो करेगा।
हम्म, हम्म,
अगर उनसे अलग रहेंगे तो फिर वो अपनों की बात करेगा, अपनों का गर्व रहेगा, डेट रहेगा। ये मान के चलो वे तो उनमें जाकर रल गए हैं, फिर वे भी फिर वही बात आई, वे तो उन जैसी बात करेंगे जब उनमें चलेगा।
हम्म।
किसानों वाली बात तो हट गई, जो किसान उसके पीछे हैं, इसलिए तो है कि हमारा है, हमारे लिए कुछ सोचेगा, कुछ करेगा, उम्मीद तो रखते हैं हम।
हम अभी यहाँ बड़ौत तहसील में हैं, बागपत ज़िले में। यहाँ के कुछ किसानों से हमारी बात हुई, पता करने की कोशिश करी कि ये जो मीडिया में खबरें बार-बार आ रही हैं कि भाजपा और ralod का क्या gathbandhan हो सकता है, अगर हो जाए तो कितना सही है, कितना गलत है। यहाँ पर ज़्यादातर लोग इस बात से बहुत नाराज़ लग रहे हैं, बल्कि लोग विश्वास ही नहीं कर रहे हैं कि इसमें कोई सच्चाई है। लोग यही कह रहे हैं कि शायद ये मीडिया की ही उड़ाई हुई अफवाहें हैं। आप लोग जुड़े रहे CCA के साथ, लोगों से पश्चिम उत्तर प्रदेश से आप तक खबरें लाते रहेंगे। धन्यवाद।